संसद के बाद अब सड़क पर विपक्ष का संग्राम राहुल ने लगाया पिये मोधी पर बड़ा आरोग कहा सदन में पहली बार हुई सांसदू की पिटाई मार्च निकालने के बाद कॉंग्रेस नेतार राहुल गांधी मीडिया समखाते पुए और केंदर सरकार पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा आज हमें आपसी मीडिया से बाद चूप करने के लिए यहां ना पड़ा क्यूंकि विपक्ष को संसद में बोलने की अनुमती नहीं है केंदर के तीन क्रिशिकान उन्हों को रद करने की मांग को लेकर राहुल गांधी समेट काई विपक्ष नेता उन्हें गुरुबार को संसद के विजए चौक की ओर मार्च निकाला मार्च निकालने के बाद कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी मीडिया से मुखातिफ हुए और केंदर सरकार पर जम कर हमला बोला उन्हें कहा आज हमें आपसे मीडिया से बाद चूइत करने के लिए यहां ना पड़ा क्योंकि विपक्ष को संसद में बोलने की अनुमती नहीं है ये लोकतंत्र की हत्या है इसके अलावा उन्हें कहा संसद का सत्र समाप्त हो गया है इस दोरान 60% देश के आवाज को कुछ लागया अपमानित क्या गया राजसबा में पहली बार संसदो की पिटाई की गई बाहर से लोगों को बुलवा कर और नीली वर्दी में डाल कर संसदो से मारपीट इश को बेचने का काम कर रही है हिंदूस्तान के प्रधानमंत्री राहुल गांधी ने ये सब कुछ कहा वह लुजगारों इंशॉरेंस बिल और पेगासस की बात नहीं कर सकता राहुल गांधी ने कहा नरेंद्र मोधी किसानों पर अत्याचार करते हैं जो उनका है वो उनसे च्छीनते हैं और फिर किसानों को देश द्रोही और खालस्तानी कहते हैं पेगासस पर बहस से भाग रही सरकार रहुल गांधी हमने सरकार से पेगासस पर बहस करने के लिए कहा लेकिन सरकार ने मना कर दिया हमने संसत के बाहर किसानों का मुद्दा उठाया लेकिन सरकार ने हमारी आवाज नहीं सुनी संसद में कल मार्शल लौ लगाया गया था संजर राउल हमने कल लोकतंत्र की हत्या होती देखी राजिसवा में कल जिस तरह से प्रैवेट लोगों ने मार्शल की ड्रेस मांकर हमारे सांसद उपर हमला करने की कोशिश की ये मार्शल नहीं थे संसद में मार्शल लौ लगाया में किसी को दोश नहीं देना चाहता लेकिन संसत में जो काम नहीं होना चाहिए वह हुआ है मैं आगामी सत्र में संसत की कारवाही चलाने के लिए दोनु पक्षयों के सभी बरिष्टने Τाओं को एक साथ सरकार चर्चा से भाग रही शशी थरूर। जस परकार अराजवक्ता संसत के अंदर विपक्षी पाजी और खासकर राहूल गांधी के नितरुत में कॉंग्रेस पाजी ने दिखाया है उसे पूरा देश और लोगतंत्र शर्मिस्दार हुआ है।